दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Math Indians में। आज के इस वीडियो से हम शुरू करने जा रहे हैं UPSSSC PET में मैथ की क्लासेस। तो भाई सबसे पहले हम यह जान लेंगे कि UPSSSC PET में मैथ का सिलेबस क्या होता है। भाई जो पेट का पेपर होता है वह सौ अंकों का होता है, जिसमें भाई पांच अंक जो होते हैं वह गणित के आते हैं। तो भाई प्रारंभिक अंक गणित में हमें कौन-कौन से चैप्टर कवर करने पड़ेंगे ताकि भाई वह पांच में से पांचों अंक हम ला सकें। तो भाई प्रारंभिक अंक गणित में हमारे चैप्टर्स हैं पूर्ण संख्या, भिन्न तथा दशमलव, साधारण अंकगणितीय समीकरण, वर्ग एवं वर्गमूल, घात एवं घातांक, औसत और भाई हमारा आखिरी चैप्टर रहेगा प्रतिशतता।
तो अभी भाई आपको एक विशेष बात का ध्यान देना है कि अगर आप UPSSSC में केवल पीटी के लिए गणित पढ़ना चाहते हैं तो भाई आपको केवल यही सात चैप्टर पढ़ने हैं। भाई इसके अलावा जो भी चैप्टर अंक गणित में होते हैं आपको उन पर कोई ध्यान नहीं देना है, ताकि भाई पीटी के पेपर में जो अंक गणित के पांच नंबर हैं भाई उसमें हमें पांचों अंक प्राप्त हो सकें। तो भाई आपको करना क्या है कि आपको अपनी पूरी ऊर्जा इन्हीं सात चैप्टर्स में लगानी है और भाई हमारे साथ बने रहना है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब भाई हम चलते हैं अपने पहले टॉपिक की तरफ। अब भाई हमारा पहला चैप्टर है पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या अर्थात होल नंबर। अब भाई ये पूर्ण संख्याएं होती क्या है, सबसे पहले हम इस पे ध्यान देंगे। भाई पूर्ण संख्याओं की शुरुआत होती है जीरो से, जीरो, एक, दो, तीन, चार। भाई इस प्रकार से अगर आप संख्याएं लिखते रहेंगे तो इन्हें कहते हैं हम पूर्ण संख्या। तो भाई सबसे पहले हम यह जानेंगे कि पूर्ण संख्याओं के अंतर्गत UPSSSC कितने टॉपिक्स पर भाई सवाल पूछती है। सबसे पहले हम उन्हें देख लेंगे। अब भाई पूर्ण संख्याओं के अंतर्गत पहला हमारा टॉपिक है सम और विषम संख्या। भाई सम को हम बोलते हैं इवन नंबर्स और भाई विषम को बोलते हैं ऑड नंबर्स। तो हमारा भाई पहला टॉपिक रहेगा सम और विषम संख्याएं। इसी प्रकार भाई दूसरा टॉपिक रहेगा भाज्य और अभाज्य संख्याएं। भाई भाज्य को हम बोलते हैं कंपोजिट नंबर्स और भाई प्राइम को बोलते हैं अभाज्य संख्याएं। भाई इसके अलावा हमारे टॉपिक हैं स्थानीय मान व जातीय मान।
भाई स्थानीय मान अर्थात प्लेस वैल्यू और भाई जाति मान अर्थात फेस वैल्यू, इसको पढ़ेंगे हम लोग। भाई इसके अलावा एक फेमस टॉपिक है इकाई का अंक, यूनिट डिजिट, इसको भाई कवर करेंगे इसके अंतर्गत, यूनिट डिजिट। अब भाई इसके अलावा होता है संख्याओं का योग, संख्याओं का योग। भाई इसके अंतर्गत क्या पढ़ेंगे हम? संख्याओं का योग, संख्याओं के वर्गों का योग और भाई संख्याओं के घनों का योग पढ़ेंगे इसके अंतर्गत हम। भाई इसके अलावा हम कुछ विभाज्यता के नियम भी पढ़ेंगे, इस पर भी सवाल पूछे जाते हैं। भाई इसके अलावा हल्का फुल्का हम शेषफल प्रमेय को भी पढ़ेंगे, इस पर भी एक दो सवाल कभी-कभी आते हैं। और भाई इसके अलावा समांतर श्रेणी एपी, गुणोत्तर श्रेणी जीपी और भाई हरात्मक श्रेणी एचपी, भाई इनको भी हम थोड़ा-थोड़ा कवर करेंगे। भाई एक दो सवाल कभी-कभी हमें इन पर भी मिल जाते हैं। तो भाई अभी टॉपिक क्लियर हो गए कि हमें पूर्ण संख्याओं के अंतर्गत इतने टॉपिक भाई पढ़ने हैं, सम और विषम, भाज्य और अभाज्य, स्थानीय मान एवं जातीय मान, इकाई का अंक निकालना, संख्याओं का योग, विभाज्यता के नियम, शेषफल प्रमेय और भाई इसके अलावा हमारी तीन श्रेणियां, समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी और हरात्मक श्रेणी। बस भाई यहाँ एक बात का ध्यान रखना है, हमें किसी भी चीज में भाई डीपली नहीं घुसना है, हमें सबका बेसिक नॉलेज चाहिए। अब हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा पहला टॉपिक, पूर्ण संख्या, whole numbers. अब भाई संख्याएं दो प्रकार की होती हैं। भाई पहला प्रकार हो गया सम संख्या और भाई दूसरा प्रकार है विषम संख्या। सम संख्याओं को कहते हैं हम इवन नंबर्स और भाई विषम संख्याओं को कहते हैं ऑड नंबर्स। अब भाई सम संख्याएं कौन संख्याएं होती हैं? वे संख्याएं जो हमेशा दो से विभाज्य हो जाती हैं, जैसे दो, चार, छः, आठ और भाई इस प्रकार आगे। और भाई विषम संख्याएं कौन होती हैं? जो दो से विभाज्य नहीं होती, एक, तीन, पाँच, सात और भाई इस प्रकार से आगे। तो भाई इनकी पहचान क्या है कि जो संख्याएं दो से विभाज्य हो जाएं वे सम संख्याएं होती हैं और भाई जो दो से विभाज्य ना हो उन्हें कहते हैं विषम संख्याएं। अब भाई अगर हमारे पास कोई संख्या दी हो और भाई कहे कि यह एक सम संख्या है या विषम संख्या है, तो भाई कैसे पहचानेंगे? भाई मान लो कोई संख्या लिखी है इस प्रकार से और भाई पूछेगा कि ये संख्या सम है या विषम है, तो भाई हमें केवल इकाई का अंक ध्यान देना है। अगर इकाई का अंक सम है तो भाई संख्या सम है, और अगर भाई इकाई का अंक विषम है तो भाई संख्या विषम होगी। अब यहाँ इकाई में आठ है तो भाई आठ एक सम संख्या होती है, तो भाई पूरी संख्या सम संख्या होगी। यहाँ इकाई का अंक नौ है, अर्थात भाई यह संख्या विषम संख्या होगी। अब भाई यहाँ एक पैटर्न को देखिए, भाई पहली सम संख्या कौन सी होती है? दो। अगर आप भाई दो में दो जोड़ दीजिए तो भाई अगली संख्या आ जाएगी, भाई उसमें दो जोड़ दीजिए तो भाई अगली संख्या आ जाएगी। अर्थात भाई जो बगल बगल वाली संख्याएं होती हैं, चाहे भाई सम में हो चाहे विषम में हो, भाई दो का अंतर होता है। अर्थात अगर हमें कोई संख्या पता है उसमें अगर हम दो जोड़ देंगे तो भाई हमें अगली संख्या मालूम हो जाएगी। अगर हम दो घटा देंगे तो हमें उसके पहले वाली संख्या पता चल जाएगी। तो भाई यहाँ पे जरा ध्यान दीजिए, अगर हम दो में दो जोड़ देंगे तो भाई हमें संख्या चार का पता चल जाएगा, लेकिन अगर हम दो में दो घटा दें तो भाई हमें उसके पहले की संख्या का पता चल जाएगा। तो भाई विषम संख्याओं की शुरुआत हम करते तो दो से हैं, लेकिन भाई अगर कहीं पे प्रश्न आ गया कि भाई शून्य कौन संख्या है, तो भाई वैसे तो शून्य सम या विषम में आता नहीं है, लेकिन भाई अगर पूछा जाए कौन है तो भाई शून्य भी एक सम संख्या मानी जाएगी। क्योंकि भाई अगर कहीं पे लिखा है दस तो भाई दस क्या है, दस एक सम संख्या है, क्योंकि भाई यहाँ इकाई का अंक शून्य है। तो भाई ये हो गई हमारी सम और विषम संख्याएं। अब आगे चलते हैं। अब भाई विभाज्यता के आधार पर पूर्ण संख्याएं फिर से दो प्रकार की होती हैं। तो भाई एक तो होती हैं भाज्य संख्याएं और भाई एक होती हैं अभाज्य संख्याएं। भाई जो भाज्य संख्याएं होती हैं उन्हें हम कहते हैं कंपोजिट नंबर्स, और भाई जो अभाज्य संख्याएं होती हैं उन्हें हम कहते हैं प्राइम नंबर्स। तो भाई अभाज्य संख्याओं को पहले देख लेंगे। भाई अभाज्य संख्याएं वे होती हैं जो केवल स्वयं या एक, भाई या तो वे स्वयं से विभाजित होंगी या केवल एक से विभाजित होंगी, अन्य कोई संख्या इन्हें विभाजित नहीं कर सकती है। भाई इसीलिए हम कहते हैं ये अभाज्य संख्याएं हैं। भाई अभाज्य संख्याओं की शुरुआत दो से होती है, दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया भाई, सात, ग्यारह, तेरह, भाई इस प्रकार से आप आगे लिखते चले जाओ। अब भाई आप यहाँ चेक कर लो जो भी संख्याएं हमने लिखी हैं, जैसे भाई दो को ले लो, अब दो या तो केवल दो से कटेगा या भाई एक से कटेगा। इसी प्रकार तीन है, पाँच है, सात है, या तो भाई स्वयं से कटेंगे या फिर एक से। भाई इन्हें अन्य कोई और संख्या काट नहीं सकती है, इसीलिए इन्हें हम कहते हैं अभाज्य संख्याएं।
भाई इसका जस्ट उल्टा होता है भाज्य संख्याओं में, जो संख्याएं स्वयं और एक को छोड़कर किसी एक संख्या से और कट जाएं तो भाई उन्हें कहते हैं हम भाज्य संख्याएं। जैसे भाई चार हो गया, छः हो गया, आठ हो गया, नौ हो गया, इस प्रकार से भाई। अब यहाँ चार है भाई, चार चार से तो कट जाएगा, उसके अलावा एक से कट जाएगा भाई, उसके अलावा यह दो से भी कट जाएगा। इस प्रकार जो छः है वह दो और तीन दोनों से विभाज्य है, तो भाई इसीलिए इन्हें कहते हैं भाज्य संख्याएं। तो भाई भाज्य और अभाज्य संख्याएं तो क्लियर हो गई। अब भाई इन पर सवाल किस प्रकार से आते हैं वो हमें देखने हैं। तो भाई पहला सवाल तो आता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है। तो भाई सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। भाई कभी-कभी क्या होता है ऑप्शन में एक लिखा होता है, तो भाई एक जो संख्या होती है उसे ना ही भाज्य माना जाता है और भाई ना ही अभाज्य माना जाता है। तो ध्यान देना है, हमें एक पे गौर नहीं करना है भाई। सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है दो। और भाई यहाँ एक खास बात है, केवल दो ही एक ऐसी संख्या होती है जो सम भी है और भाई अभाज्य संख्या भी है। भाई उसके अलावा कोई भी अभाज्य संख्या सम संख्या नहीं होती है, क्योंकि भाई अगर सम होगी तो वह दो से विभाज्य हो जाएगी, तो वह अभाज्य संख्या नहीं रहेगी। इसी प्रकार भाई भाज्य संख्याओं में आ जाओ। भाई पूछा जाता है सबसे छोटी भाज्य संख्या, तो भाई सबसे छोटी जो भाज्य संख्या होती है वह होती है चार। भाई चार एक सम संख्या भी है, तो भाई सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी हो गई? चार। भाई उसके अलावा नंबर दो पे आती है छह, फिर भाई आती है आठ, और भाई फिर आती है नौ। और भाई नौ यहाँ पहली विषम संख्या है, गौर करना है। तो भाई पूछेगा पहली विषम भाज्य संख्या, भाई पहली ऐसी संख्या जो विषम भी हो और भाई भाज्य भी हो, वह होती है हमारी नौ। तो भाई इन चीजों पे बड़ा गौर करना है कि सबसे छोटी भाज्य संख्या होती है चार और भाई सबसे छोटी विषम भाज्य संख्या होती है नौ। भाई इसी प्रकार सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है दो, और भाई दो एकमात्र ऐसी संख्या है जो सम भी है और भाई अभाज्य भी है। अब भाई आगे चलते हैं। अब भाई भाज्य और अभाज्य टॉपिक के ही अंतर्गत दो संख्याएं और होती हैं, भाई उन्हें भी यहीं कवर कर लेंगे। भाई पहली संख्या होती है सह अभाज्य संख्या, भाई अंग्रेजी में कहते हैं को प्राइम नंबर्स।
और भाई दूसरी संख्या होती है जुड़वा अभाज्य संख्या, भाई अंग्रेजी में कहते हैं ट्विन प्राइम नंबर। तो भाई यहां पर हमें दो संख्याएं ये भी देखनी पड़ेंगी। अब भाई इसका नाम है सह अभाज्य संख्याएं, जो भाई आपस में अभाज्य हैं। वैसे तो अभाज्य नहीं है, लेकिन भाई ये संख्याएं आपस में अभाज्य हैं, उन्हें हम कहते हैं को प्राइम नंबर। अब भाई इनकी पहचान क्या होती है कि भाई इनका जो एच सी एफ है वह हमेशा एक होना चाहिए, अर्थात भाई सह अभाज्य संख्याओं का मासा हमेशा एक होना चाहिए। तो भाई वे संख्याएं होती हैं सह अभाज्य संख्याएं। जरूरी नहीं है कि भाई अभाज्य हों, भाज्य संख्याएं होंगी लेकिन सह अभाज्य होंगी। जैसे भाई लिख लो पंद्रह और सोलह। अब भाई दोनों ही संख्याएं भाज्य संख्याएं हैं, लेकिन भाई पंद्रह और सोलह का अगर आप मासा निकालोगे तो भाई इनका मासा आएगा एक, अर्थात कोई भी ऐसी संख्या नहीं होगी एक के अलावा जो भाई दोनों को ही काट दे। अगर ऐसा है तो इन्हें कहा जाएगा ये सह अभाज्य संख्याएं हैं। जैसे भाई एक और उदाहरण देख लो, जैसे भाई लिखा है यहाँ इक्कीस और भाई यहाँ लिखा हुआ है पचपन। अब भाई अगर आप इक्कीस और पचपन पे गौर करो तो कोई भी ऐसी संख्या आपको नहीं मिलेगी जो भाई दोनों ही संख्याओं को विभाजित कर सके। भाई कारण भी आप देख लीजिए, अगर आप इक्कीस के गुणनखंड करोगे तो भाई आएगा तीन और सात, और भाई पचपन का करोगे तो आएगा पांच और ग्यारह। अब भाई कोई भी यहाँ गुणनखंड कॉमन नहीं है, अगर भाई कॉमन नहीं है तो इनका मासा हो जाएगा एक, और अगर भाई मासा एक है तो कोई और संख्या इन दोनों संख्याओं को काट नहीं सकती है। तो भाई इन्हें कहा जाएगा कि ये सह अभाज्य संख्याएं हैं। तो भाई इस पर भी अक्सर सवाल बन जाते हैं। भाई हमें ऑप्शन में दिया होता है कि कौन सा जोड़ा सह अभाज्य है, तो भाई वहां आपको ढूंढना पड़ेगा कि कौन से जोड़े का मासा एक है। जिसका भाई मासा एक होगा वह को प्राइम नंबर होगा। अब भाई आगे चलिए और भाई अब ढूंढते हैं जुड़वा अभाज्य संख्याओं को, ट्विन प्राइम नंबर्स। हमें भाई ऐसी अभाज्य संख्याएं लिखनी है जो भाई पास पास की हों और भाई उनके बीच दो का अंतर हो, जैसे तीन और पांच। भाई ये पास पास की अभाज्य संख्याएं भी हैं और भाई यहाँ दो का अंतर है। अगर ऐसा है तो भाई इन्हें कहा जाएगा ये ट्विन प्राइम नंबर हैं। अब भाई इसके अलावा पाँच और सात भी है, पाँच और सात अगल बगल की अभाज्य संख्याएं हैं और भाई यहाँ दो का अंतर है। लेकिन भाई अगर कहीं पे लिखा हो सात और ग्यारह तो भाई ये अगल बगल की अभाज्य संख्याएं तो हैं, लेकिन भाई यहाँ अंतर चार का है, सो ये ट्विन प्राइम नंबर नहीं होंगी। भाई उसके अलावा ग्यारह और तेरह हो सकता है, ये अगल बगल की अभाज्य संख्याएं भी हैं और भाई यहाँ दो का अंतर भी है। तो भाई समझ में आ गया कि सह अभाज्य संख्याएं और जुड़वा अभाज्य संख्याएं, को प्राइम नंबर्स और भाई ट्विन प्राइम नंबर्स क्या होते हैं।
अब हमारे भाई दो टॉपिक क्लियर हो गए हैं, पहला था सम और विषम संख्या और भाई दूसरा था अभाज्य और भाज्य संख्याएं। अब भाई चलते हैं अपने तीसरे टॉपिक की ओर, स्थानीय मान व जातीय मान। अब भाई स्थानीय मान को कहते हैं हम प्लेस वैल्यू और भाई जातीय मान को बोलते हैं फेस वैल्यू। भाई इसका अर्थ है किसी संख्या के प्लेस की क्या वैल्यू होगी और भाई फेस वैल्यू का अर्थ है किसी संख्या की फेस की क्या वैल्यू होगी। अब भाई मान लो कोई संख्या है पांच सौ अड़सठ और भाई आपसे पूछें कि भाई आठ की फेस वैल्यू क्या है, तो भाई फेस वैल्यू हमेशा संख्या के बराबर होती है। भाई वह संख्या चाहे किसी भी स्थान पे हो, आपसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। भाई छह की फेस वैल्यू छह होगी, पांच की फेस वैल्यू पांच होगी। अर्थात भाई जाति मान बदलते नहीं है, अगर पांच है तो पांच है, छह है तो छह है और भाई आठ है तो आठ है। और वह संख्या चाहे किसी भी स्थान पे हो, चाहे इकाई में आए, चाहे दहाई में आए और वह चाहे सैकड़ा में हो, उसकी फेस वैल्यू हमेशा उतनी ही रहती है। लेकिन भाई स्थानीय मान होता है प्लेस वैल्यू, भाई यहाँ उसके स्थान का मान लिया जाता है। जैसे आप पांच सौ अड़सठ ही ले लो। अब भाई आठ का अगर आपसे स्थानीय मान कहा जाएगा तो भाई चूंकि आठ इकाई के स्थान पे है तो भाई इसका मान होगा आठ। अब भाई आपसे कहे कि छह का स्थानीय मान क्या होगा, तो भाई छह कहाँ पे है, छह दहाई के स्थान पे है। भाई दहाई का मतलब है आपको इसको दस से गुणा करना पड़ेगा, अर्थात यहां पर छह का स्थानीय मान होगा साठ। पांच का पूछे तो अब भाई पांच है सैकड़े के स्थान पे, तो भाई आपको इसे सौ से गुणा करना पड़ेगा, तो भाई पांच का स्थानीय मान हो जाएगा पांच सौ। अब भाई इसे हम एक और तरीके से देख लेते हैं। भाई मान लो कोई संख्या लिखी है इस प्रकार से, और भाई अब कहे आपसे कि पांच का स्थानीय मान बताओ, तो भाई पांच एकदम किनारे लिखा हुआ है, इसलिए भाई इसका मान होगा पांच। अगर भाई चार का पूछे तो भाई चार के बाद एक संख्या लिखी है, भाई जितनी संख्याएं लिखी हो आप उतने ही जीरो लगा दो। अगर आपसे तीन का पूछे, भाई तीन के आगे दो जीरो हैं, तो क्या करना है आपको, दो जीरो लगाने हैं। और भाई अगर सात का पूछे तो भाई सात के आगे तीन संख्याएं लिखी हैं, अर्थात हमें यहाँ तीन जीरो लगाने पड़ेंगे। तो भाई सात का स्थानीय मान कितना हो गया? सात हजार, तीन का हो गया तीन सौ, चार का हो गया चालीस और भाई पांच का हो गया पांच। अगर आप इन सभी स्थानीय मान को जोड़ दोगे तो भाई आपको संख्या सात हजार तीन सौ पैंतालीस प्राप्त हो जाएगी। तो भाई यहां तक तो काफी आसान था। अब हम देखेंगे दशमलव वाले सवाल। अब मान लो भाई कोई संख्या लिखी है इस प्रकार से 56.28। अब भाई अगर आपसे कहे कि छह का स्थानीय मान क्या होगा, भाई छह होगा, अभी हमने सीखा था। पांच का क्या होगा, भाई पचास होगा। पहले को एक से गुणा और भाई दूसरे को दस से गुणा, तीसरे को सौ से गुणा, भाई इस प्रकार से एक जीरो बढ़ा बढ़ा के हम गुणा करते हैं। लेकिन अगर भाई दशमलव लगा है और दशमलव के आगे कोई संख्या लिखी है, अब आपसे कह दे दो का स्थानीय मान, तो भाई इधर हम गुणा करते हैं, दशमलव के उधर हम भाग करते हैं, वो भी एक एक जीरो लगा के। भाई दो का स्थानीय मान होगा दो बटा दस, हमने यहां दस से भाग किया है। अगर हमसे आठ का पूछेगा तो भाई क्या हो जाएगा, आठ बटे सौ। आप एक जीरो बढ़ा दो। भाई अगर कोई संख्या और लिखी होती छह, तो भाई क्या होता उसका, छह बटे एक हजार। तो इस प्रकार से अगर कोई संख्या दशमलव वाली है तो भाई वहां पर स्थानीय मान हम इस प्रकार से निकालते हैं। दशमलव के आगे भाई जो भी स्थान हो आप उस हिसाब से भाई जीरो लगा के यहाँ भाग कर दीजिए। तो भाई दो का हो गया दो बटा दस, आठ का हो गया आठ बटे सौ, और भाई छह का क्या हो गया छह बटे एक हजार। अब भाई हम जानेंगे कि स्थानीय मान और जातीय मान पर सवाल कितने प्रकार के आ सकते हैं। भाई मान लो कोई संख्या लिखी हुई है इस प्रकार से, भाई यहां सवाल हमसे पहला सवाल बनता है, जैसे पूछ दे आप छह का स्थानीय मान माइनस जातीय मान। अभी भाई क्या करना है हमें, जो छह का स्थानीय मान और जातीय मान का हमें अंतर निकालना है। तो भाई बड़ा ही सिंपल रहेगा, संख्या को आप लिख लो इस प्रकार से। अभी भाई छह का स्थानीय मान क्या होगा, भाई छह दहाई के स्थान पे है, तो भाई इसका स्थानीय मान हो जाएगा साठ। और भाई जातीय मान हमेशा संख्या के बराबर होता है, तो भाई जातीय मान हो जाएगा छह, और आप घटा दोगे तो अंतर आ जाएगा चौवन। तो भाई इस प्रकार से अक्सर सवाल बनते हैं कि किसी संख्या के स्थानीय मान और हमें जातीय मान में ना अंतर निकालना होता है। तो सबसे पहले आप स्थानीय मान निकालो, और भाई जातीय मान हमेशा संख्या के बराबर होता है, भाई घटा दो और आपको उत्तर प्राप्त हो जाएगा। अब अगर भाई कोई संख्या लिखी हो दशमलव में इस प्रकार से, अब भाई यहां से अगर पूछ दे कि भाई मान लो चार का पूछ दे कि भाई चार के स्थानीय मान और जाति मान में क्या अंतर होगा, तो भाई यहां सवाल थोड़ा सा स्पेशल बन जाता है। अब भाई यहां चार का स्थानीय मान क्या हो जाएगा, तो भाई पहले आप चार लिखो, बटा में एक लिख लो, और भाई देख लो दशमलव के आगे तीसरे स्थान पे है चार, तो यहां हमें तीन जीरो लगाने पड़ेंगे। भाई ये हो गया चार का स्थानीय मान, और चार का जाति मान क्या होगा, चार। तो भाई अब हमें निकालना है दोनों के बीच का अंतर। कैसे निकालोगे, चार माइनस, और भाई इसको आप लिख लो दशमलव में, कैसे, शून्य दशमलव शून्य शून्य चार, और भाई यहां पे घटा लो तो हो जाएगा तीन दशमलव नौ नौ छह। तो भाई हमारा आंसर हो जाएगा थ्री पॉइंट नाइन नाइन सिक्स। तो इस प्रकार से अगर कोई सवाल दशमलव वाला है तो भाई उसे हम इस प्रकार से हल करेंगे। अब भाई जैसे मान लो कोई संख्या लिखी है अट्ठावन दशमलव दो शून्य सात। अब भाई अगर आपसे यहां पूछ दे कि सात का जातीय मान और स्थानीय मान का अंतर क्या होगा, तो भाई आप ये कैलकुलेट करके हमें कमेंट में बता सकते हो। अब भाई इस वीडियो में हमने क्या किया भाई, पूर्ण संख्याओं के अंतर्गत तीन टॉपिक क्लियर कर दिए हैं, सम और विषम संख्या, भाज्य और अभाज्य संख्याएं, स्थानीय मान और जाति मान। क्योंकि भाई वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसलिए हम क्या करेंगे, जो आगे के टॉपिक्स हैं भाई अगले वीडियो में कवर करेंगे।